नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. मीन राशि वालों, आपके जीवन की कुछ ऐसी भविष्यवाणी जिसको सुनने के लिए शायद आप बहुत दिनों से बेकरार थे। आज हम खोलेंगे आपकी पोल, बहुत सारी ऐसी बातें जो कहीं ना कहीं आपके दिल में तो है, आपके अंदर तो है, पर बाहर से आपको पता नहीं चल रहा है। तो आज हम आपके दिल को छूने वाले हैं। वीडियो के अंत तक बने रहिए और पूर्णतया चंद्र राशि पर आधारित है। उसके पहले एक ज़रूरी सूचना, हमने अपना नया वेबसाइट लॉन्च किया है। आपको पूरी तरह से ज्योतिष पर आधारित है। आप अपने बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, ग्रहों की चाल से बचना चाहते हैं, तो आप हमारे वेबसाइट granddharmasanmarg.com आप गूगल सर्च करके आ सकते हैं। वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वेबसाइट कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज हम आपसे आपको मिलवाने वाले हैं, लेकिन उसके पहले एक और बात, प्लीज़ अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ ही लाइक का बटन दबाना मत भूलिएगा। तो मीन राशि जो द्वि स्वभाव की राशि है, पर बड़े ही खूबसूरत होते हैं। मीन वालों की आंखें गहराइयां लिए होती है, इतनी गहराई कि एक बार व्यक्ति उतर जाए तो उनसे बाहर ही ना निकल सके। कहने का तात्पर्य, बिल्कुल प्यारे से खूबसूरत और एक अलग जादुई एहसास दिलाने वाले होते हैं मीन राशि वाले। एक पल में आपको अपना बना लें, एक पल में अगर नाराज़ हो जाएं तो फिर आपको दूर कर दें, पर अगर दिल से चाहेंगे तो आपको दूर नहीं कर पाएंगे। वैसे दिल के बड़े ही सॉफ्ट होते हैं, लेकिन ऐसा भी कहा जाता है ज्योतिष में कि मीन वाले जो होते हैं ना, इनका व्यक्तित्व तो कुछ ऐसा है कि जहाँ रहते हैं वहाँ पैसा ही पैसा होता है। तो मीन वालों के जीवन में जैसे मछली, मीन का साइन क्या है? मछली। अब मछली का मतलब है पानी, समुद्र, गहराई, नदी, तालाब। जैसे उनके आसपास पानी होता है, उसी तरह मीन वालों के जीवन में धन होता है। कहीं भी रहेंगे, इन्हें अभाव नहीं होता धन का कभी। आप आंखें उठा कर देख लो, कोई भी मीन राशि का व्यक्ति कभी आपको फटे हाल में नहीं दिखेगा, बल्कि इनके पास पैसे होते ही होते हैं। जिन जितना चाहिए इनके पास आ ही जाता है। कहाँ से शायद इन्हें भी नहीं पता, क्योंकि कभी-कभी देवताओं का आशीर्वाद जब बरसता है ना तो कुछ ज़्यादा ही बरस जाता है। तो चलिए जानते हैं आपके बारे में आ, कुछ ऐसी बातें, जैसे कि आप जो मीन वाले होते हैं, इनकी विशेषता ये है कि ये बहुत ज़्यादा सहानुभूतिपूर्ण होते हैं, क्षमा करने वाले, दयालु स्वभाव के और भरोसेमंद होते हैं। अगर कोई राज की बात आप किसी को कहना चाहते हैं, आपके कोई फ्रेंड है मीन राशि वाले, यकीन मानिए वो राज़ी रखेंगे, क्योंकि इन पर भरोसा किया जा सकता है। लेकिन अब जैसा हमने कहा कि मीन वालों की आंखें मछली की तरह होती है, उभरी हुई आंखें, पर इन आंखों के बारे में हमारा सामुद्रिक शास्त्र कहता है कि ऐसे लोगों पर भरोसा ना करें क्योंकि ये कपट से भरे होते हैं। तो कहने का तात्पर्य, आज हम मीन वालों की बड़ाई कर रहे हैं, पर एक दो बातें तो बनती है ना, क्योंकि सच्चाई बता रहे हैं, हम चापलूसी नहीं कर रहे हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि मीन वाले बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं, टैलेंटेड होते हैं, इन्हें पता होता है कि कब किस बात का इस्तेमाल करना है। कमजोरी कमजोरी ये है कि थोड़े आलस्य में रहते हैं, थोड़ी दिवा स्वप्न देखते हैं और कभी-कभी काम को कल पर टाल भी देते हैं, जिस कारण ये कभी-कभी मुश्किल में भी फंस जाते हैं। दूसरों पर ज़्यादा भरोसा करने वाले होते हैं, दूसरों पर ज़्यादा भरोसा करते हैं और इसी कारण बाद में इन्हें पछताना भी पड़ता है। ज़्यादातर मामलों में मीन वालों का शरीर जो होता है ना, थोड़ा सा थुलथुलापन होता है, यानी कि बहुत पतले मीन वाले नहीं होते, गोल मटोल होते हैं, पर होते हैं बहुत सुंदर। और इनकी आंखें तो बोलती है, आंखों पे पूरे आप किताब लिख सकते हो। ये एक अच्छे शिक्षक हो सकते हैं, एक अच्छे डॉक्टर हो सकते हैं, या फिर निर्माण संबंधी कोई काम करें तो वो भी बेहतर है। मीन वालों के बारे में ये भी कहा जाता है कि शनिदेव का संबंधित कोई भी एक काम करते हैं, जैसे कि भूमि के नीचे, जैसे ऑयल है, कोयला है, पत्थर है, स्टोन है, तो ये सभी चीज़ें जो शनिदेव के अंतर्गत आती है। अब भूमि पर भी उगने वाली भी चीज़ें शनिदेव के अंतर्गत ही आती है, तो आपको सफलता ज़्यादा मिलती है। आपकी मित्र राशियां होती हैं कर्क राशि, सिंह राशि, धनु राशि, मेष राशि और वृश्चिक राशि। इनके साथ आपकी निभ जाती है, निभ जाती है। वैसे धनु वालों के साथ आपका ज़्यादा बनता है। मेष राशि से यहाँ पर सिक्सटी ट्वेंटी का आंकड़ा होता है, निभता ज़्यादा है, कॉम्प्रोमाइज़ भी होता है। तो मीन राशि जो है ना, वो जल तत्व की राशि है, पानी, जल मतलब पानी। भाग्यशाली वर्ष, जब इनका भाग्योदय होता है तो वर्ष वर्ष होता है उम्र के सत्ताईसवें साल से लेकर तैतालीसवें साल के बीच इनके जीवन में सफलता का दौर चलता है। अगर इस समय आपको फ़ायदा उठा लेते हैं तो यकीन मानिए जीवन में कभी आपको पीछे मुड़कर देखना नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये वक्त आपके लिए बहुत अच्छा होता है। और जो भाग्यशाली दिन और नंबर होता है वो होता है भाग्यशाली दिन गुरुवार, गुरुवार का दिन, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके राशि के स्वामी हैं, तो गुरुवार आपका भाग्यशाली दिन होता है। लेकिन अंक जो होता है ना, शुभ अंक, वो होता है सात।
आपको सबसे ज़्यादा क्या पसंद है? देखिए, मीन वालों को सबसे ज़्यादा पसंद है घूमना फिरना, लाइफ स्टाइल मस्त अंदाज में जीना, राजशाही ठाट, अच्छा पहनना, अपडेट रहना, मनपसंद म्यूजिक सुनना, लोगों के साथ घुल मिल जाना, लोगों की बातें सुनना, लोगों के बीच कंप्रोमाइज़ करवाना, झगड़ों का सॉल्यूशन कराना। कहने का तात्पर्य, इन्हें अकेलापन नहीं अच्छा लगता है। इन्हें लगता है जैसे हर जगह ये उपस्थित हों। लोग इनको सर मैडम कह के पुकारें, क्योंकि इन्हें अच्छा लगता है कोई इन्हें भाव देता है। वैसे तो हर किसी को भाव दे, दे, लेना अच्छा लगता है, लेकिन ये थोड़े मस्तीखोर होते हैं। ना पसंद क्या है इनको? झगड़ा लड़ाई अच्छा नहीं लगता और किसी के सामने हाथ फैलाना इनको बिल्कुल पसंद नहीं। इनके पास कुछ ना रहे पर ये कभी किसी से मांगेंगे नहीं कि दो, कभी नहीं। यहाँ तक कि अक्सर देखा गया है ये बिजनेसमैन तो होते हैं बहुत अच्छे, एक नंबर के, लेकिन उधार पैसा ये चाहते हैं। बहुत बार होता है ना बिजनेसमैन के बहुत सारे लोग उधार ले जाते हैं, ये चाहते हैं खुद से सामने वाला वापस कर दे। अब आपने कभी देखा है दुनिया में किसी को कि खुद से कोई पैसा वापस करता है? बहुत कम लोग हैं ऐसी दुनिया में। तो अपनी चीज़ों को देकर ये खुद चाहते हैं कि लोग सामने वाला खुद से वापस करे, और इसी में ये फंस भी जाते हैं। इसलिए प्रेम से ले लीजिए तो अच्छा है। अब हम बात करते हैं आपके व्यक्तित्व की, आपके स्वभाव की। और हाँ, कमेंट जरूर कीजिएगा आपको हमारा ये वीडियो कैसा लग रहा है, क्योंकि आपके कमेंट से हमारा हौसला बढ़ता है। कमेंट में हर हर महादेव लिखिए, ताकि आप लिखने वालों को और हम पढ़ने वाले या बाकी लोग जितने भी लोग पढ़ रहे हैं, सबके ऊपर शिव जी की कृपा बरसती रहे। तो जो मीन राशि है ना, बहुत ही सहज सहज होते हैं, शांत होते हैं। और इनका जो चूंकि मछली का चिन्ह है, लेकिन मछली आप देखिएगा हमेशा जोड़ा में होता है, यानी दो सर दो माथा। कभी-कभी ये इस कारण दुविधाओं में भी फंसे रह जाते हैं, दो नाव की सवारी करते देखे जाते हैं। कभी-कभी रिश्तों में भी ऐसा होता है और फिर बाद में पछताते भी हैं, पर किसी को बताएंगे नहीं। पर हाँ, प्रेम के मामलों में अक्सर ये फेल हो जाते हैं, धोखा ही खाते हैं, क्योंकि इन्हें सही गलत का ये समझ ही नहीं पाते। जैसा हमने कहा लोगों से मिलना, अब लोगों से मिलना मतलब क्या है, माइंड वॉश खूब होता है इनका, और जब माइंड वॉश हो जाए ना तो घर गृहस्थी बर्बाद हो जाती है। तो जब आप बुद्धिमान हो जाते हैं, जब आप समझने लगते हैं चीज़ों को, तो फिर कोई आपका माइंड वॉश नहीं कर सकता। लेकिन अगर कर रहा है तो अभी से सावधान हो जाए, क्योंकि आपका व्यक्तित्व ही कोई ऐसा है। दो सर है तो दो तरह के दिमाग है, पर होते हैं धर्म को मानने वाले, निस्वार्थ होते हैं। और अगर हम इनके, जैसे कि कई बार क्या होता है ना, ये उदास हो जाते हैं, क्योंकि इनकी जो है ना दुनिया आदर्शवादी है। लोग क्या कहेंगे, लोग अच्छा बोलें, लोगों के बातों को ये ज़्यादा महत्व देते हैं। यानी कि लोग अच्छा बोलना चाहिए इनके बारे में, हमेशा अच्छा करेंगे, अपने आप को लॉयल रखेंगे, हमेशा दुनियादारी में इतने दिखावे में मशगूल हो जाते हैं कि खुद अपनी गृहस्थी अपने ही हाथों बर्बाद कर लेते हैं।
कई बार इनको कल्पना और तथ्य में भेद करना भी इनको कठिन लगता है, क्योंकि कल्पना लोक की सवारी करते करते ये यथार्थ को भूल जाते हैं और इसी कारण चीज़ों से मोह भंग हो जाता है और हमेशा दो राह में फंसे रहते हैं, विकल्प में क्या करें क्या ना करें, किसको छोड़ें किसको पकड़ें। और कभी-कभी कुछ ऐसी चीज़ों की तलाश में निकल पड़ते हैं कि वो भटकाव होता है, अच्छी चीज़ों को इग्नोर कर निगेटिव चीज़ों की ओर बढ़ जाते हैं, ऐसी चीज़ों की ओर आगे बढ़ जाते हैं जो सिर्फ परेशानी देगा, बदनामी देगा, उदासी देगा, लेकिन फिर भी कभी-कभी इन चीज़ों को वो समझ नहीं पाते। ये आपका निगेटिव पक्ष है। थोड़े कठोर भी होते हैं, अगर कोई इनका ना सुने, अगर कोई इनको ना समझे तो निराश हो जाते हैं। इनको लगता है जैसे सब कुछ बर्बाद हो रहा है, सुस्त होते हैं, उदास होते हैं। इसलिए जो भी मीन वाले के आसपास हैं उनको चाहिए कि मीन वालों को हौसला बढ़ाते रहें और पॉजिटिव एनर्जी। लेकिन मीन वालों को अपना भी दिमाग लगाना होगा कि कोई आपको इस्तेमाल ना कर सके, कोई आपका फ़ायदा ना उठा सके गलत तरीके से। हालांकि मीन वाले अनुशासन प्रिय होते हैं और सहानुभूतिपूर्ण स्वभाव भी होता है, आकर्षक होते हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ों के प्रति लापरवाह होते हैं। अगर एक बार ये नियम और अनुशासन का पालन करने लगे तो आपके जीवन के रास्ते सरल हो जाते हैं, भटकाव से बच जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। और मीन वाले ये भी देखा गया है कि कला, संगीत, कविता के माध्यम से अपनी भावनाओं को बाहर निकालते हैं और जब आप ऐसा करते हैं तो आप और ज़्यादा जीवन को जीने लगते हैं, एंजॉय करने लगते हैं और आसपास के लोग आपके व्यक्तित्व, व्यक्तिगत जो आधार है ना, उसका खोल सकते हैं पोल। तो इसलिए थोड़ा संभल के भी रहना होगा। ज़्यादातर आप जैसे वैसे तो ये दयालु होते हैं, धर्म को मानने वाले होते हैं, लेकिन जिद्दी होते हैं, स्वतंत्र स्वभाव के होते हैं और इसी कारण ये दूसरों पर निर्भर होना नहीं चाहते। लेकिन इनके हालात या फिर इनका जो अपना, अपने लोग होते हैं ना, अक्सर ऐसे रास्ते में इनको फंसा देते हैं। खासकर इनके जो दोस्त होते हैं, वो बहुत कम दोस्त ऐसे होते हैं जो सही में इनका सगा होते हैं, क्योंकि अक्सर लोग देखा गया है कि मीन वाले के दोस्त इनको ज़्यादा डुबाते हैं। तो जिद्दी होते हैं, जिद्द के कारण खुद भी अपना नुकसान कर लेते हैं। अपना सर्वश्रेष्ठ देने के लिए इनको प्रेरणा जरूर देना चाहिए और ये कभी भी जो आपके पैसे फंसे हुए उसके पीछे नहीं पड़ते, उम्मीद करते हैं कि कोई स्वेच्छा से लौटा दे। वैसे होते हैं रोमांटिक, रोमांटिक होते हैं, भावनात्मक होते हैं, उदार होते हैं, आराम तलब जीवन जीना पसंद करते हैं, पर कभी-कभी अव्यवहारिक हो जाते हैं। प्यार से ज़्यादा प्यार होने की सोच में विचरते रहते हैं और जैसे इनको लगता है कि सब कुछ ख्वाब की तरह सब कुछ जीवन में हो, पर ऐसा हो नहीं पाता।
तो मीन वालों के जीवन में बहुत सारे उलटफेर हैं। अब जिससे ये प्यार करते हैं ना, चाहते हैं उस पर पूरा अधिकार हो, कंट्रोल हो, और जब किसी चीज़ पर आप कंट्रोल करते हैं तो वो चीज़ हमेशा आपको छोड़कर भागना चाहती है। ये बात हंड्रेड परसेंट सत्य है और ये आपको समझना होगा। किसी भी चीज़ पर अति सही नहीं होता, चाहे वो इनका प्रेम का रिश्ता हो, जीवन साथी का रिश्ता हो, हर जगह ये कंट्रोल करना चाहते हैं और इसलिए रिश्ते रेत की तरह इनके हाथों से फिसल जाते हैं और फिर पछताते हैं कि अब ये क्या हो गया। तो मीन वालों, उम्मीद है आप समझ रहे होंगे हम आपसे क्या कहना चाहते हैं। तो कभी-कभी आपको भटकाव से बचना भी होता है, कभी-कभी खुद को महत्व देना होता है, कभी-कभी चीज़ों को परफेक्ट करने के लिए कुछ चीज़ों से समझौता भी करना होता है। और ज़रूरत से ज़्यादा प्रेम भी सही नहीं और नफ़रत भी सही नहीं, ज़रूरत से ज़्यादा भटकाव भी सही नहीं। आपको ये समझना होगा कि ये संसार है, ये दुनिया है, यहाँ पर कुछ नियम कायदे चलते हैं और इन नियमों से हटकर अगर आप कुछ करते हैं तो जिस चीज़ से आप भाग रहे हैं वही चीज़ आपके पीछे पड़ जाएगी। उम्मीद है आप समझ रहे होंगे हम आपसे क्या कहना चाहते हैं। तो इन चीज़ों को जब आप समझ लेते हैं तब आप अपने आप को और बेहतर कर पाते हैं, परफेक्ट कर पाते हैं और फिर आपकी ये कमजोरी, जो भी कमजोरियां हैं वो आपकी ताकत बन जाती है। तो फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब करें और आपके कमेंट्स का तो हमें बहुत इंतजार रहता है। हर हर महादेव, धन्यवाद।